मोगा साडी बोलता है कोई तांत बोलता है कलमकारी बोलता है कोई कांजीवरम बोलता है कोई पट्टू बोलता है पटोला बोलता है नवारी बोलता है पेचनी बोलता है और कोई यहां पे कसवु साडी बोलता है इस तरह के हेवी टू हेवी साडियां हर सीटी में चलती है बस पचास हजार उपे की जो पूरा खड़ी पे, जो कतान पे साडी बनती है, हातों से दो दिन में साडी बनती है, वो पहन लेंगे, और दोनों की फोटो क्लिक कर लेंगे, कोई बता ही नहीं पाएगा कि यह सेम सेम है, और इस ही साडी को लगबक 10,000, 12,000, 20,000 उपे का बेज दे है, हैरान मत हो यह जोगा, बनारस में लेकर नहीं आए, आपको लेकर रहे है, आरोना टेक्सेल हब में, और बनारस वाली जो साडीयं है, यहाँ पे अलग से काउंटर तयार कर दिया गया है, नमस्कार जी, नमस्ते, मैं स्पेशल जैसे मैंने बोला, कि आज बनारस में लेक बनारस में लेकर रहे हैं, डिजाइन्स एक से बढ़कर एक मिलेंगे, जिसके अंदर अगर मैं बात करूँ, आपको जैसे हमेशा से पता है, वोलिवोड थीम की जो कलेक्शन्स होती है, जो साडीयं होती है, जो हेवी हेवी प्राइज में जाती है, अगर मैं प्राइज की उनकी बात भी करूँ, तो वो हजारों में नई, लाखों की प्राइज की जो साडियां होती है, जो वोलिवोड अभी नेतरी जैसे रेखा या फिर मदुबला ये लोग पहनते भी थे, और आज भी इस तरह की कलेक्शन्स चलते हैं, विद्या बलन वगरा इस तरह की क्रेश साथ में विविंग कॉंसेट पूरा फिनिशिंग के साथ आपको मिलने वाला है, इन सम में कलर ऑप्शन्स और पूरा सेटवाइस प्राइस क्लेक्शन्स मिलेगा, पहचान आपको मैं दिखा दू, बॉक्स एक बर मैं पहले दिखा रीजे, आप बनारस पी अगर जाएंगे आपको यह सब चीजे आपको यहां पर मिल जाएगी प्रीमियम क्वालिटीज वाले कैटलोग वाले कलेक्शन्स मिलने वाले हैं, विद कैटलोग विद अप्रिंटेट के इसमें कलर ऑप्शन त्रेंगे चारो बॉक्स के अंदर, लेकिन अगर में एक स्पेशल कलेक्शन्स पर बॉक्स की बात कुलो तो इस तरह से आपको हमारे यहां का बॉक्स पैकिन का कलेक्शन्स मिलने वाले बहुत ही शञादार! पैक्पि IT है, पैकिंग बहुत ही खुब सुरत है! डिजाऊंस पैट्रन उस तरह से और भी खुब सुरत रहने वाले हैं! तो इस तरह से WILD के क यहां पर एक्स्रा भी चीज़ें की जा रही है बहुत एक्स्रा इसका उपर देखी आप डामेंड वक किये जा रहे हैं यह पाइपिंग हैंड्वक किये जा रहे हैं तो बहुत आगे निकल चुका है इन चीजों के लिए हमने बहुत सारे ने क्रीशन अगर मैं बात करूँ तो इस तरह से आप देख सकते हो heavy blouse का creations रहेगा पूरा का पूरा designs बना हुआ है आपने बनार्ज की साड़ी देखी, weaving देखा, color देखा, designs देखा बट आपने देखा कि हमने इसमें lease water का नया काम creations हमने लॉंच किया है यह सारा extra job work जो होता है वो सबसूरत नहीं किया जाता है वहां पर अगर हम बात करें अलग लग नाम से साड़ी बेखती है कतान साड़ी बोलते हैं बिल्कुल कतान हो गया बिल्कुल अगर मैं बात करूँ साड़ीयों की बेसे साड़ीयां वैसे तो हर सीटी में एक जैसी ही होती है पैनी सब सीटी में जाती है और साड़ीया आज से नहीं पुर्वजो के जमाने से चलती आई है तो traditional collection है साड़ीयां तो साड़ीयां हर जगे सीटी हर सहर में चलती है बस नाम चेंज हो जाते हैं अब कोई मोगा साडी बोलता है कोई तांत बोलता है कलमकरी बोलता है कोई कांजीवरम बोलता है कोई पट्टू बोलता है पटोला बोलता है नवारी बोलता है पेचनी बोलता है और कोई यहाँ पे कसवू साडी बोलता है इस तरह के heavy to heavy साडियां हर city में चलती है, बस सबका नाम अलग हो जाता है, जैसे अगर हम किसी बड़े mall में चले जाए ना, बहाँ पे वो ना, इसका अलग नाम लिख देंगे, कोई art सिल्क लिख देगा, कुछ, कोई इसको लिख देगा, history सिल्क लिख देगा, तब जो आजक चारहजार में easily मिल जाएगी आपको, इस तरह से टेशल्स, वर्क उप्शन साथ में हमने यहाँ पे, जो मैंने बोला, handwork आपने pipe-in का काम देखा, तो इसमें हमने जर्दोजी के line बहुत ही खुबसरूती से लगाई गई है, जर्दोजी है, स्टोन है, स्टोन भी औरगेंजा में आज तक कभी सिल्क साडी का कलेक्शन सुना है, नहीं सुना, लेकिन हमने यहाँ पे बनाया है, औरगेंजा पे भी, सिल्क, यह देखे, पहले तो इसमें काम है, पूरा weaving है, कलर ट्रडिशनल है, रैड कलर जो हर किसी को पसंद आता और वो चलता भी आया है, पल्लो पूरा सिल्क बेज रहेगा, आपको यह एक फैवरिक है, पूरा सिल्क में ही है, बट जो इसकी पूरी साडी है, वो औरगेंजा में रहने वाली है, और औरगेंजा का यह सिल्क का साडी हमने यहाँ पे नया आप लोगों के लिए लाँच किया है, क्योंकि आज कल के जो जनरेशन है आजकल जो चल रही है वो नया डिजाइन्स पैटन मतलब लाइट वीट औरगेंजा वगरा जीमीचू वगरा ये फैबरिक चूज करते हैं लेकिन पुराने वाले क्या बोलते हैं हमें सिल्क साडी ही चाहिए तो सिल्क और औरगेंजा का मिक्समेच करेंगे हम आप यह साडी पहन लेंगे और अगर आप 50,000 रुपे की जो पूरा खड़ी पे जो कतान पर साडी बनती है और दोनों की फोटो क्लिक कर लेंगे और यह सारी चीजे भी हम मसीनों में हमारे याप पे रेडी होती है आपने अभी हमारी फैक्टरी में देखा है होगा कि एक प्रण करते हैं तो यह हमारी मसीनों से ही बनाया जाता है यह देख सकते हैं कांजी वरम साडी अभी मैं आपको साड़ियों की बहुत सारे डिजाइन दिखाने वाली तो सारी चीजे तो मैं आपन नहीं हो पाएगी लेकिन कुछ इस तरह से आप देख सकते हैं इसमें पूर तो सब चीजें जब जो घड़ी की जाती है ना यह सारे चरक पॉलिस होती है तो यह पॉलिस बिगड़ जाती है इसके लिए हम यहां पे पूरी साड़ी ओपन नहीं करेंगे इस तरह से आपको सिल्क के बहुत ही प्यारे प्रेक रिएशन दिखाएंगे सारे सिल्क साडियों के आपको मैं डिजाइन सिखा रहा हूं यह देखे लिखा है ना कांजी वरम बिलकुल हर शहर में हर सिटी में इनका नाम यह भी कांजी वरम है यह भी कांजी वरम है बट इसमें सिल्वर जरी का यूज किया गया है, ब्रॉट बॉर्डर के साथ में, इसमें कॉपर जरी का यूज किया गया है, इसमें गोल्डन जरी का यूज किया गया है, ये देखिए, हमने इस तरह से नए-नए मैं बात करूँ तो 10-20,000 प्लस samples आपको मेरे यहां पे देखने को मिल जाएंगे वो भी silk sardis के अंदर यहां पे 10,000 से भी जादा samples है बिल्कुल और samples है सिरफ और सिर्फ samples और stock तो बहुत है बहुत जादा है और इसमें भी हमने हर एक age group के according color designs pattern यूज़ के हैं जैसे यह सब चीजे महरस्ट में अगर मैं बात करूँ तो 40-50 की age के बाद जो पहने जाते हैं और इस तरह से आप देख सकते हो cotton wear की साडियां जो है उसमें भी आपको creations मिल जाएंगी चंदेरी पे आपको यहाँ पे मिल जाएगी चंदेरी में जो सबसे जादा transparency और इस तरह से glossy look के जाना जाता है वो साडियों का creations आपको यहाँ पे मिलने वाला है यह आगया चंदेरी पे embroidery का काम इस तरह से आप देखिए और यह भी rich look एक दम बड़े-बड़े celebrities wear करते हैं politicians government officers सब पहनते हैं बिल्कुल यह देखिए यह डेली में आपको इस तरह से महाराश्टन में wear किये वह साड़ी का क्लेक्शन्स मिल जाएगा creations आप देखते जाएए एक से बढ़कर एक मिलने वाले हैं चलिए मैं आपको कुछ इस तरह से दिखा देते हूँ यह जोडजेट में आपने कभी सोचा है कि weaving का concept हमें मिल सकता है और वह भी silver साड़ी के अंदर अब देखें यह जो साड़ी है इसमें हमने सिर्फ सिल्वर जरी का यूज किया है वाइट साड़ी के अंदर अगर यही आपको कॉलकता की बैंगॉली साड़ी चाहिए तो रैड और वाइट की साड़ी भी हमारे यहां पे अवैलेबल आपको मिल जाएग और जरी में बीना कलर्स अलग लग होते हैं बिल्कुल यह देखे इसमें आपको पूरा पिंकी सेट्स का आपको यहां पे जरी में वर्क आपको देखने को मिलने वाला है तो इसमें देखिए पूरी कलमकारी की साड़ी रहेगी बटर सिल्क के उपर ब्रोड वाडर के साथ बटर सिल्क टैब्रिक लगबग हजारों तरह के हैं हजारों तरह की फैब्रिक हैं हरान हो जाएंगे नाम सुंचून के और मैं भी लगबग आठ दस साल से वीडियो बना रहा हूं आज तक मैं ही पहसान नहीं कर पाया क्या के नाम है बिल्कुल अगर मैं बात करूँ तो य बिल्क के अंदर वारेटीज लोंच करी है यह दिजिटल के अंदर भी जिनका लो बजट होता है ना मतब हर बजट के साब से हर शहर के साब से को यह न सोचे कि हम यह साड़ी पहन नहीं सकते या बेचने सकते अब सिम्रिंग फैब्रिक का जो चल रहा है इस तरह से हमने इस आज से पहले आपने कभी नहीं नहीं होगा वह टेशनल कलेक्शन हम आपको नए डिजाइन के साथ में अपडेट करके दे रहे हैं जो हमेशा से चलता है बस डिजाइन्स पाटन सब का नाम अलग लग हो जाता है हर सिटी हर सहर में इस तरह से आप दैख सकते हो गुजराती आपको पटोला साडी का कलेक्शन चाहिए प्योर के दर और नीचे ना पानेतर स्टाइल है बिल्कुल नाम अलगल हो जाते हैं मैंने जैसे बता रहा है आपको अगर राजस्तान की चाहिए तो आपको इसमें बांधनी लहरी है में भी विविंग कॉंसेट हमने यहां पे जाएंगे इसमें भी अगर आपको स्टोन का क्रेशन चाहिए तो हमने स्टोन के अंदर भी इसको बनाए गया है यह देखिए नवारी साडी कुछ इस तरह से होती है कॉटन बेस रहती है पूरा विविंग का कॉंसेट रहेगा है नौ मिटर में इसको धोती स्टैल में वेर किया जाता है जिसकी डिमांड अभी सबसे ज़्यादा है यह देखिए ऐसे ना सैक्डो नहीं हजारों डिजाइन्स हैं जिनको जैन्वन लेना है सिर्फ वही जूड जितने आप नए नए डिजाइन्स रखेंगे उस तरह से डिजाइन्स ज्यादा बिखते हैं और अगर आप हजार डिजाइन्स रखेंगे तो कस्टमबर खाली नहीं जाएगा बाकी चोईज आपकी है आप अपने सहर में छोटा सा काउंटर बना के भी यह सारी चीजे मिलेगी और साथ में एक्स्चेंज पॉलिसी मिलेगी और जब आप यहां पर आता है ना तो जैसे आपको लेंग्वेज उश्यू होता है तो तेलगू, तमिल, कंडर, नेपाली आसाम इस हर तरह का आपको यहां पर लेंग्वेज के लिए सेल्समें प्रोवाइड किये बाकि नंबर स्क्रीन पर दिये गए है एक बार ना यहां पर आएं जरूर बिलकुल अभी के लिए चलेंगे मैम तैंक्यू